इन्दॉर रेट असोसियेशन के नमन्योक्त अध्याप्श्वरंजीत गुर्जर ने मीडिया के सामने रेट माफियाओं के खिलाफ जंग छेरने की बात कही है गुर्जर ने माना है कि उन्ही के बीच कुछ लोग इस कारोबार को अवैद रूप से अंजाम देते हैं जिससे कि उनके पूरे व्यापारी संग की बदनामी हो रही है गुर्जर ने माना है कि उन्ही के बीच कुछ लोग इस कारोबार को अवैद रूप से अंजाम देते हैं जिससे कि उनके पूरे व्यापारी संग की बदनामी हो रही है साथी नवनियुक अध्यक्ष ने यह भी कहा कि वैप्रसाशन के अधिकारियों से निवेदन करेंगे कि इमानदारी से कार करने वालों को इमानदार घोशित किया जाए ताकि उन्हें दूसरे के किये कारों के कारण बदनामी ना झेलनी पड़े रेत असोसियेशन के अध्यक्ष ने मीडिया के सामने कहा कि दो दिन पहले राजीन नगर मंडी में प्रसाशन की कारिवाई हुई वे कलेक्टर से मुलाकात कर उन्हें बताएंगे कि इस तरह की कारिवाई क्रप्या ना की जाए और सभी को प्रसाशन द्वारा न्याय दिया जाए वही नई रेत मंडी के लिए भी मांग रखी जाएगी गुर्जर ने कहा कि सीएम के आदेश है कि भू माफियाओं और खनेच माफिया पर कारिवाई करने की लेकिन असल रेत माफियाओं को छोड़ कर छोटे छोटे व्यापारियों को परिशान किया जा रहा है जो की गलत है नवनेउक्त अध्यक्ष ने कहा कि जल दीवे सब को साथ लेकर अधिकारियों से बात करेंगे और पूरे इंदौर जिले से व्यापारियों को बलाकर एक कमेटी भी बनाए जाएगी साथी रेत असोसियेशन के अध्यक्ष ने इंदौर शहर के तीनों मंत्रियों से भी कई अपेक्षा रखी है उन्होंने सभी मंत्रियों से बात करने की भी बात कही है सब्सक्राइब को बहुत धन्यवाद जो आप मेरे पास आए और रेत व्यापारियों दौरा कल जो एक मिटिंग आयुजित की गई थी उसमें मुझे अध्यक्षपत का जुदायित दिया गया है मूसे दिल से शुकार करता हूं और मेरी एक प्रतं मूंहिये है है कि जो दो दिन पहले राजन्दगर मंडी में गरेब वियापारियों जो लोगल के सांट कारवाई है वहिए एक हुए लोक। को नियाए दिलाना वो सरव परतम कारी मेरा रहेगा उसके लिए में कल कलेक्टर मोहदई से मुलाकत करना चाहता हूं और दूसरी मेरी ये मांग रहेगी के बहुत समय से 15-20 साल सामें एक मांग उठाते जा रहे हैं पूर अद्देश में मांग उठा रहे हैं कि हमारे मंडिक प्रयास पहले भी था और अधीकारियों से भोस सारा उगड़ भी करा बहुत सारी जमीन की बात भी हुए हमें और हम चाहरे हैं कि वह चीज वापीस फिर से हो और रेत व्यापारियों के लिए जो चोटा व्यापार करते हैं रेत की गाड़ें लेके आते हैं राल्टी सेज सब्सक्राइए हैं उन पे कारोई की जा रही है चोटे व्यापार हूपर और इन इन्हीं अधीकारियों से कहना चाहता हूँ आपके माध्यम से कि कम से कम इन व्यपार ही को छोड़ा जाए जो व्यवस्तित इमान धरी से व्यपार करना चाहरे हैं और मेंने कल भी इस सिलसले हम बात करी थी माइनिंग अधिकारी शेम आयत हैं यहां